Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही अहम जानकारी लेकर आ रहा हूँ। आप सभी को मालूम है कि यूपी में जो है त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने वाले हैं और इन चुनाव में बीएलओ की भूमिका बहुत बड़ी है। कोई भी चुनाव हो, चाहे लोक जो है लोकसभा का हो, राज्यसभा का हो या पंचायत स्तरीय चुनाव हो, हर चुनाव में बीएलओ की भूमिका बहुत बड़ी होती है। उन्हें हर बार जो है मतदाता सूची का पुनरीक्षण करना होता है, नए नामों को जोड़ना होता है और ऐसे नाम जो कहीं शिफ्ट हो गए हैं उन्हें हटाना भी होता है। जो लोग नए 18 साल के हो गए हैं ऐसे लोगों का नाम सूची में जुड़वाना होता है। तो आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि बीएलओ क्या होता है, बीएलओ का फुल फॉर्म क्या होता है, बीएलओ कैसे बनते हैं, बीएलओ के कार्य क्या हैं और बीएलओ का मानदेय कितना है। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए बिना देर किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे इस पॉइंट पर बात करने वाला हूं कि बीएलओ क्या होता है, बीएलओ का फुल फॉर्म क्या है, बीएलओ कैसे बने और बीएलओ के कार्य क्या हैं। आपको मैं बता दूं कि बीएलओ अपने आप बनने का यहाँ मौका ही नहीं मिलता है, बीएलओ बना दिया जाता है और वो किसी न किसी सरकारी कर्मचारी या ज़्यादातर तो अध्यापकों को बनाया जाता है, शिक्षा मित्र हैं या फिर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती हैं, यानी सरकारी और अर्ध सरकारी दोनों ही प्रकार के जो है लोगों को बीएलओ बनाया जाता है। तो आइए देखते हैं कि बीएलओ क्या होता है। जैसे जैसे हमारे देश के चुनाव नज़दीक आ, आते जाते हैं, वैसे वैसे सभी नेताओं के लिए चुनाव से संबंधित कुछ समस्याएं भी उत्पन्न होने लगती हैं, जिससे उन्हें चुनाव प्रक्रिया को आखिरी तक ले जाने में कई समस्याओं का सामना करना पड़ जाता है। समाधान करने के लिए चुनाव आयोग ने सभी चुनाव क्षेत्र में बीएलओ की नियुक्ति कर देता है। इसे चुनाव आयोग में आने वाली सभी समस्याओं को पहले से सुलझा लिया जाता है, जिससे चुनाव आयोग की प्रक्रिया सफलतापूर्वक संपन्न हो जाती है। इसलिए यदि आप भी बीएलओ के विषय में जानना चाहते हो तो यहाँ पर आपको बीएलओ क्या होता है, बीएलओ का फुल फॉर्म कैसे बने, कार्य, वेतन और योग्यता की पूरी जानकारी प्रदान की जा रही है। आपको पता है दोस्तों कि चुनाव आयोग का हमेशा यही प्रयास रहता है कि भारत में चुनाव की प्रक्रिया को सरल व सुदृढ़ बनाया जा सके, जिसके लिए चुनाव आयोग यह चाहता है कि चुनाव के समय वह हर क्षेत्र में अपनी पकड़ मजबूत बना सके, जिससे वह मतदाताओं का उचित मार्गदर्शन करने में सफल हो सके और चुनाव की प्रक्रिया को बिना किसी परेशानी की बहुत ही आसानी के साथ पूरा कर सके। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए चुनाव आयोग सभी क्षेत्रों में, सभी चुनाव क्षेत्रों में बीएलओ का चुनाव करता है और बीएलओ की नौकरी सरकारी और अर्ध सरकारी दोनों ही मानी जाती है।
बीएलओ का full form booth level officer होता है, जिसे हिंदी भाषा में बूथ बूथ स्तर अधिकारी कहा जाता है। चुनाव आयोग द्वारा जमीनी स्तर पर किसी क्षेत्र में चुनाव प्रक्रिया को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाने के लिए बीएलओ की नियुक्ति की जाती है। बीएलओ के पद पर कार्यरत होने वाले व्यक्ति को चुनाव क्षेत्र के विषय में संपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है, ताकि वह क्षेत्रीय जानकारी का प्रयोग कर किसी निश्चित क्षेत्र में चुनाव प्रक्रिया को सफल बना सके। बीएलओ बनने के लिए नागरिक को चुनाव से संबंधित अधिक से अधिक जानकारी होनी बहुत आवश्यक होती है, क्योंकि एक बीएलओ की नौकरी करने वाले व्यक्ति से चुनाव से संबंधित ही कार्य करने होते हैं। इसके अलावा उसे समाज के विषय में भी अधिक जानकारी रखने की आवश्यकता होती है, जिससे उसे अपनी नौकरी करने में बहुत अधिक सहायता मिलती है। आइए देखते हैं बीएलओ के कार्य क्या हैं। बूथ लेवल ऑफिसर का मुख्य कार्य यह होता है कि वह अपने क्षेत्र के सभी मतदाताओं की चुनाव व वोट से संबंधित हर प्रकार की जानकारी से अवगत कराए। बूथ लेवल ऑफिसर ही होता है जो अपने क्षेत्र के सभी मतदाताओं को चुनाव से संबंधित आने वाले सभी समस्याओं का समाधान करता है। कार्ड या चुनाव से संबंधित हर प्रकार की जानकारी बीएलओ को ही प्रदान जो है करता है, करना होता है। इसलिए यदि आपको इस प्रकार की कोई भी समस्या होती है तो इसके लिए आप अपने क्षेत्र के बीएलओ से संपर्क करें, उस समस्या का हल निकाल सकते हैं। बीएलओ बनने के लिए योग्यता। बीएलओ के पद की जिम्मेदारी उस व्यक्ति को सौंपी जाती है जो किसी सरकारी ढांचे का हिस्सा हो या फिर लोकल क्षेत्र में कार्य करने वाले व्यक्ति को यह पद प्रदान किया जाता है। इस पद पर व्यक्ति की नियुक्ति प्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 के सेक्शन बी टू के अंतर्गत की जाती है। इसके अलावा बीएलओ चुनाव आयोग का जमीनी स्तर पर प्रतिनिधित्व करने वाले व्यक्ति को भी इस पद के लिए नियुक्त कर लिया जाता है। चुनाव आयोग ने इस पद पर नियुक्त की शुरुआत अगस्त 2006 से कर दी थी। यहाँ पर हमने आपको बीएलओ के विषय में संपूर्ण जानकारी दी। यदि आपको इस जानकारी से संबंधित मन में किसी प्रकार का प्रश्न या विचार आ रहा है तो अन्य कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। हम आपके द्वारा दी गई प्रतिक्रिया और सुझावों का इंतजार कर रहे हैं। अब बात आती है ग्राम भ्रमण आख्या। अभी 2020 में जो पंचायत चुनाव डिक्लेयर हुआ है उसके लिए जो बीएलओ को कार्य दिए गए हैं उसमें यह है कि ग्राम भ्रमण आख्या में दर्ज होगी हर जानकारी। पंचायत चुनाव की दृष्टि से तैयार की जाने वाली ग्राम भ्रमण आख्या में गाँव से संबंधित हर तरह की जानकारी दर्ज की जाएगी, जैसे कि गाँव की आबादी, धार्मिक आधार पर आबादी की स्थिति, तमंचा रखने के शौकीनों के नाम, जुआरी व शराबियों के नाम, हिस्ट्री शीटर, गंभीर अपराधों के आरोपी, मंदिर और मस्जिद की संख्या, शराब के ठेके, प्रधान पद के पूर्व प्रत्याशी व चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे युवाओं के नाम सहित अन्य जानकारियां दर्ज की जाएंगी। ग्राम भ्रमण आख्या में पुलिस का सहयोग करने वाले लोगों का ब्यौरा भी उनके मोबाइल नंबर के साथ दर्ज किया जाएगा। इसके अलावा गांव के लेखपाल, सेक्रेटरी, एएनएम, आशा बहू और आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री का नाम और मोबाइल नंबर दर्ज किया जाएगा। यूपी पंचायत चुनाव 2020 वोटर लिस्ट में नाम जुड़वाना हो तो बीएलओ को करें फोन, जाने कहाँ मिलेंगे मोबाइल नंबर। यूपी में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए पहली अक्टूबर से वोटर लिस्ट पुनरीक्षण शुरू होगा। अगर आपके घर पर बूथ लेवल ऑफिसर बीएलओ नहीं आता है तो आप उसे फ़ोन कर घर बुला सकते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की वेबसाइट H T T S E C U P dot N I C dot in पर पंचायतवार हर वार्ड के लिए तय बीएलओ का नाम व उसका मोबाइल नंबर उपलब्ध रहेगा। अपर निर्वाचन आयुक्त वेद प्रकाश शर्मा ने बताया कि प्रत्येक बीएलओ एक गणना सीट लेकर गणनाकार के साथ मकान नंबर के हिसाब से घर घर जाएगा। पहली अक्टूबर से शुरू हो रहे वोटर लिस्ट पुनरीक्षण में करीब एक लाख कार्मिक जुटेंगे। यह शिक्षक, राजस्व कर्मी व अन्य सरकारी कर्मचारी होंगे। वोटर लिस्ट पुनरीक्षण अभियान में ड्यूटी लगाने की ज़िम्मेदारी जिलाधिकारियों को सौंपी गई है। उन्होंने बताया कि जितने भी मतदाता केंद्र हैं, उनके प्रत्येक पोलिंग बूथ के हिसाब से बीएलओ लगाए जाते हैं। साथ ही एक चौथाई स्टाफ रिजर्व रखा जाता है। ऐसे पता करें बीएलओ का नंबर। वेद प्रकाश वर्मा, अपर निर्वाचन आयुक्त, राज्य निर्वाचन आयोग ने बताया कि राज्य निर्वाचन आयोग की वेबसाइट इस पर जाकर सर्च बीएलओ पेज पर जाकर आप अपनी पंचायत के, अपने वार्ड के बीएलओ का नाम और फ़ोन नंबर पता कर सकते हैं। अगर बीएलओ ठीक से काम नहीं कर रहा है या उससे आपको कोई शिकायत है तो आप प्रशासन से उसकी शिकायत भी कर सकते हैं। आयोग के इस नंबर पर या इस फैक्स नंबर पर मेल आईडी यहाँ पर आपको ये दी गई है। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, निर्वाचन आयोग ने मतदान केंद्र स्तर के अधिकारी बीएलओ के वार्षिक मानदेय में दो हज़ार रुपये की बढ़ोतरी की है। अब उन्हें तीन हज़ार रुपये से बढ़ाकर पाँच हज़ार रुपये प्रतिवर्ष दिए जाएंगे। तो इतना ही बीएलओ को प्राप्त होना है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप बीएलओ हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें प्राप्त हुई होंगी, आपको जो है मतदाता पुनरीक्षण सूची भी मिली होगी। तो आपकी क्या क्या कार्य हैं आप समझ गए होंगे। अगर मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।